हिमाचल परदेश को श्वक्ष और स्वास्ते बनाने के मदस्ट से बर्तमान जैराम सरकार लगतार प्रयासरत है जिसके चलते एक और जहां श्वक्षता को लेकर लोग को ज्यागरूग करने का काम किया जा रहा है तो दूशरी और परदेश अस्पतालों में नवनिर्मित भा परमार बिलाशपूर जीले के गुमारवी हलके के एक दिवसी दोरे पर पहुंचे जहां उनका बिजेपी करकरताओं सहीत अस्थानिय जनतावा बिभाग अधिकारियों ने स्वाकत किया अपने दोरे के दोरान स्वास्त मंत्री ने भराड़ी समोहिक स्वास्तर केंद्र के ओपीडी भावन प्रात्मिक स्वास्तर केंद्र दधोल के नवनिर्मित भावन और स्वास्तर उपकेंद्र मुंडखर के नवनिर्मित भावन का उधगाटन कर जनता को सौगात देने का काम किया तो साथी घुमारवी नागरिक अस्पताल को 50 बेट से 100 बेट कर मरीजों के लिए बेट की कमी की समस्या को भी दूर करने का काम किया वह इस जानता को समोधित करते हुए स्वास्तर मंत्री बीफिन सिंग परमार ने अश्मान भारत योजना से छुट गए लोगों को परदेश की महत्योकान सी योजना हीमकेर से जोडने की बात कही अभी तक 48,000 लोग को इस योजना से जोडने और इस पर 45 क्रोड रूपए खर्च की जाने की बात कहें स्वास्ते विभाग की अगर मैं बात करूं तो हिमानचल प्रदेश में अगर हम बहुत से पैरा मीटर्ज में पूरे हिंदोस्तान की तुलना में अच्छे स्थान पर हैं और मैं ये भी कहना चाहता हूं कि अच्छे स्थान पर होना इसका आंकलन जो हेल्थ सर्फसीज हम चाहे वो गाओं हैं चाहे वो शहर हैं दूर दराज के ख्षेत्र हैं जो अच्छी स्वास्ते सुविधायं दी जा रही हैं उसके लिए श्रेश्तम राजियों में हिमांचल परदेश को आंका जा रहा है हिमांचल परदेश के पूरे राजियों को हम हेल्थ इंशूरेंस कवरेज देने के लिए सक्षम हैं और मैं आंकडा इकठा कर रहा था मुझे जानकारी ये मिली है कि जो हिम्कियर योजना है उसमें लगवग 48,000 लोगों का उपचार 45 क्रोड रुपए से हिमांचल परदेश में हो चुका है यानि जिन लोगों को अपनी बिमारी का इलाज कुरूआने के लिए कहीं जाना पड़ता था किसी के हाथ, किसी के दरवाजे के आगे हाथ वैलाना पड़ते थे वो सुरक्षा, स्वास्त बिभाग ने हिमांचल परदेश में परदान की है इसलिए अवार्ड मिले